दोस्तों, प्लास्टर का एरिया कैसे निकालना है, मिस्त्री को कैसे पेमेंट देना है, ये हम पूरा सीखने वाले हैं। तो 12 फीट 10 फीट बाय 12 फीट का हमारा एक रूम है, ठीक है। इस रूम में एक खिड़की लगा हुआ है, इसमें प्लास्टर नहीं होगा। एक हमारा गेट लगा हुआ है डोर, इसमें प्लास्टर नहीं होगा। अब हम इसको निकालना सीखते हैं कि कैसे निकालना है। 12 फीट वाला एक दीवार है और एक दीवार यहाँ है, दो दीवार हमारा 12 फीट वाला है, दो दीवार हमारा 10 फीट वाला है। तो 12 फीट वाला जो दीवार है दो है तो दो से गुना कर दिए हम, या फिर आप जोड़ सकते हैं, बारह बारह चौबीस हो जाएगा, या दो से गुना भी कर दीजिएगा तो चौबीस हो जाएगा। उसके बाद 10 फीट वाला हमारा दीवार दूगो है, 10 फीट गुना कर दिए हम तो 20 फीट हो गया। उसके बाद दोस्तों हमारा दीवार का हाइट हमें निकालना होगा कि कितना ऊंचाई तक हमें प्लास्टर करना है। तो हमारा 10 फीट हाइट तक प्लास्टर करना है, तो हम 12 फीट वाला जो दीवार है उसका प्लास्टर एरिया निकाल लेते हैं। तो 24 फीट ये आपका दीवार हो गया और 10 फीट ऊंचाई हमें प्लास्टर करना है। 240 स्क्वायर फीट हमारा एगो दीवार हो गया 12 फीट वाला। उसके बाद जो ये 10 फीट वाला जो दीवार है, एक दीवार हमारा 10 फीट है, दो दीवार हमारा 20 फीट हो जाएगा। 10 फीट ऊंचाई तक प्लास्टर करना है, 200 स्क्वायर फीट ये हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं विंडो और डोर का। तो विंडो डोर में प्लास्टर नहीं होगा, जिसकी वजह से हम इस एरिया को घटा देंगे। तो सबसे पहले तीन बाई चार का हमारा खिड़की है, बारह स्क्वायर फीट हो गया, चार तिहाई बारह। डोर हमारा तीन बाई सात का है, सात तिहाई इक्कीस स्क्वायर फीट हो गया। दोनों को ऐड कर दिए, तैंतीस स्क्वायर फीट हो गया। तैंतीस स्क्वायर फीट के एरिया में प्लास्टर कुछ नहीं होगा, ठीक है, इसको हमें हटा देना है। अब हमें नेट प्लास्टर का एरिया जान लेते हैं कितना हो गया। तो इस दोनों एरिया को आप जोड़ दीजिएगा तो आपका प्लास्टर का एरिया निकल जाता है। तो हम दोनों को जोड़ दिए, 440 एरिया में प्लास्टर होगा, लेकिन ये एरिया में माइनस कर देना है हमारा खिड़की और डोर वाला में। तो 440 में से 33 स्क्वायर फीट हम माइनस कर दिए तो 404 स्क्वायर फीट बच गया। अब हमारा 404 स्क्वायर फीट का प्लास्टर रेट जैसे 10 रुपया कहीं कहीं 12 रुपया, ये एरिया के ऊपर डिपेंड करता है। और वैसे मैं बताऊं तो ये मिस्त्री के ऊपर भी डिपेंड करता है कि मिस्त्री कितना ले रहा है, कैसा मिस्त्री है। अगर अच्छा मिस्त्री होगा तो ज़्यादा पैसे लेगा, बाकी वो नॉर्मल अगर जैसे कि उसे सही से प्लास्टर नहीं आता है तो पाँच रुपया छः रुपया ऐसे लेगा।
तो बारह रुपया के हिसाब से हम लेके चल रहे हैं तो इस एरिया में हम बारह से गुना कर देंगे तो हमारा प्लास्टर का एरिया का रेट निकल जाएगा, टोटल खर्च। चार हज़ार आठ सौ चौरासी रुपया हमारा मिस्त्री का खर्च ये पड़ रहा है प्लास्टर करने का, सिर्फ अंदर ही अंदर प्लास्टर करने का। बाकी जानकारी के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और इससे सस्ता प्लास्टर अगर करवाना है तो आप रोज़ाना पे लेबर और मिस्त्री रख के करवा सकते हैं, जो कि तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपया तक में आपका एक रूम दस बाय बारह का कंप्लीट हो जाएगा प्लास्टर करके। बाकी जानकारी के लिए आप हमसे कांटेक्ट कीजिए कमेंट बॉक्स में।